सुपरस्टार सलमान खान की एक बार फिर हम आप सभी के बीच बात करने वाले हैं। वेल बॉलीवुड के ब्लॉकबस्टर किंग सलमान खान, जिनकी फ़िल्में तो इस बार इस वक्त खास चर्चा में नहीं है, क्योंकि सलमान खान की फ़िल्मों को लेकर तैयारियाँ बरकरार हैं, रिलीजिंग का इंतज़ार है, सिनेमा घर खुलने का इंतज़ार है, न्यू नॉर्म्स के साथ लोग जी रहे हैं, लेकिन थिएटर का मज़ा तो थिएटर में ही आता था। खैर, निजी जीवन में भी सलमान खान काफ़ी व्यस्त चल रहे हैं। जी हाँ, आपको बताना चाहेंगे हमारी इस रिपोर्ट में कोरोना वायरस ने सुपरस्टार सलमान से लेकर शाहरुख, अक्षय, शाहरुख खान और आमिर खान, इन सबको पूरी तरह से तबाह किया। लेकिन क्या आपको मालूम है कि सुपरस्टार सलमान खान निजी जीवन को लेकर भी सबसे ज़्यादा चर्चा में रहे? ऐश्वर्या राय बच्चन का एक स्टेटमेंट सलमान को लेकर फिर काफ़ी वायरल हुआ है, जिसमें सलमान खान को सबसे सेक्सिस्ट ऐश्वर्या राय बच्चन मानती थी। जी हाँ, वो स्टेटमेंट फिर हुआ है वायरल, क्योंकि सोशल मीडिया पर पुराने ही किस्से होते हैं इनके वायरल। सालों हो चुके हैं इन्हें एक दूसरे के सामने आए। बीस साल हो रहा है सलमान ऐश्वर्या को एक दूसरे से जुदा हुए। फ़िल्म हम दिल दे चुके सनम के सेट पर जो मोहब्बत शुरू हुई, वो मोहब्बत इस फ़िल्म के बाद एक ही फ़िल्म में नज़र आई, हम तुम्हारे हैं सनम, और फिर ये कभी स्क्रीन शेयर करते हैं नज़र नहीं आए। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में इनकी मोहब्बत शुरू हुई, चार साल के अंदर इनकी मोहब्बत खत्म हो गई। 2002 के बाद ये कभी एक दूसरे के सामने नहीं आए। ऐसे में आपको बताना चाहेंगे, मीडिया में आने वाली खबरों की वजह से ऐश्वर्या के परिवार वाले काफ़ी नाराज़ थे, क्योंकि सलमान खान उन्हें पसंद नहीं, लेकिन ऐश्वर्या राय बच्चन सलमान के साथ खड़ी थी। कभी एक किस्सा आपको बताएँगे, सिमी ग्रेवाल के चैट शो में ऐश्वर्या राय बच्चन ने सबसे सेक्सीस्ट और शानदार आदमी सलमान खान को बताया था। जी हाँ, सबसे चार्मिंग। ऐश्वर्या ने पहले तो जवाब देने से मना किया, फिर कहा फिर तो उन्हीं का नाम लेना चाहिए जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारतीय मर्दों में से चुना जाता है, सलमान खान। अगर हम लुक्स की बात कर रहे हैं तो ये ऐश्वर्या राय बच्चन का था जवाब। NEXT9NEWS से तृप्ति की रिपोर्ट।